आज हमनों बैक्टिरिया का बेनिफिसियल और हार्मफुल इफेक्ट्स के विचे में जानेंगे अब जानते हैं कि बैक्टिरिया प्रोकेरियोटिक और इनाइजम है लिविंग बडी है बहुत ही माइक्रोस्कोपिक होता है 0.5, 0.5 to 5.0 micron इमका साइज होता है अब जाते हैं कि 1 micron is equal to 1 upon 1000, 1000 millimetre यह साइज है बहुत ही माइक्रोस्कोपिक होते हैं और इस प्रिच्ची पर हार जगह पाए जाते हैं बहुत पहले से और इजिन ओप लाइट जब हुआ था 400 400 419.5, billion, billion years पहले यह हुए थे और इजिन का हुए था बैक्टिरिया का आग्ट तोरस आई सोतने की बात है कि बैक्टिरिया के ओरीजिन के लिए कौन सा फैक्टर रेस्पोंसिबूल था उस्टाइन बहुत सार मैक्रोस्कोपिक एनिमल्स और गेनिक लिविंग बडिस का ओरीजिन हुआ था उसके पे बैक्टिरिया माइको प्राजमा ये शादेग ब्रशन तो बैक्टिरिया जो हुआ उसके पहले वाइक्टिरिया उसके बाद बैक्टिरिया था प्यूत येने बाला और बाक्टिरिया में येने निकली ए monter एकित के रूप में प्रेजेंट रहता है इतना स्थ में, microscopic interval bacteria ये हर जगह होते हैं प्रेंपर जितने भी हैबिटेट है, चाहिए वाटरी हैबिटेट हो, आइक्वेटिक हो, या टेरिस्ट्रियल हो, ओसियल्स हो, या मॉंटेंस हो, ग्रास लेंड हो, या फोरेस्ट हो, आद्मी मैंड्स, खास कर जब इसकी उपियोबिता के विचे में हम लोग जानते हैं, कि आद्मी के लिए बैक्टिरिया कितना बेनिफीचियल हैं और कितना हर्पुल है, बहुत ज्यादा अस्टेडिस परकी गई है, इसके बैक्टिरिया क्योंके आद्मी के इंटेस्टाइम में, गर्थ में, कुलोईकल अप्रेक्टर्स, और यूरोल जेनाइटल पोर्शन के अं अन कि ओपर ही डेजर सारे संख्या में बैक्टिरिया होता है, इंसल आप मैंकर्ण को है, कि एनका नाइजेटियन ये खिक से करते हैं, डैजेटियसन में हिल्प करते हैं, और जो फूड में, ये बैक्टिरिया की बैक्टिरिया प्रेट के लिए ट्रेट के लिए इनका रोल है आदमी को इंसे ज्याल आपने रता है अंदर पे हैं कि हर जागा आतमी के सदीर में तोटल इंटरनल इंटर्शायन गाट और रेक्टम यूर्न जानेकर सिस्टम हर जागा अंदर में प्रेजेट होते हैं यहां अर्व जरीर के ऊपर लिए जो अंदर में रहते हैं वह डाइजेशान यह जो फूर्ट हम लेके उसको यह कंभाट कर देते हैं simple particles में simple part protein को carbohydrate को feds को je break करते हैं और convert कर देते हैं simple molecules में और जो हम उसे हम लोगों को energy मिलती है तागेट मिलता है और उसे आरेने डियने का देबान होता है और लाइफ सुचानु रूप से चलता है कभी-कभी बैक्टिरिया मैंकेंड के लिए दूसरे रूप में भी लावगायक होते हैं कि सीमाच है यह इतन अ पर आधे लिए इतनाओ कपनेश संद है यही बैक्टिरिया के लूक्यार के ज़ता है सुगर बैक्टिज में वह बहुत बड़ी मात्रा में इतनाओ कावत पाण कियाfish दसरे नहीं बैक्टिरिया या विनेगार शिर्का जिसको कहते हैं जो वाइस बनते हैं का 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 में देता है अगले को पहला तो है डाइजेशन डाइजेशन दाइजेशन पूरे इंटर्नल ऑर्गन्स के फंचन को देगुलेट करता है जब फूर्ट अदमी अंदर लेता है तो वहां से इनकार्गोन बैक्टिरिया का चालूब हो जाता है और डाइजेशन के बाद एक्सक्रीशन जो एस्टूर्स और यूरिन के उप में निकलते हैं उनमें भी नहीं कार्गोन बैक्टिरिया का अगर यह नहीं रहेंगे तो समु है चाहिए है उसका प्रडेक्शन से होता है अंति बायोटिक जब लिवन हाक ने 1676 में इसको खोजा था देखा था बैक्टिरिया को आंटिनी वान लिवन हार्क ने 1676 कि निटनीौ में सेंप्पूल साहित माईक्रोजों बनाया था और उसमें उसने एस्टैटि किया था कुछ फंगस का कुछ वार्टर मॉलिटेब वार्क न्यौ मॉलिक्स का अब सब्ढ़ धेर सालीया था नियुदर है बैट्रिया उसनी देखा चोटे-चोटे एनल क्यों द अस्टारी होते ही बैक्तिरियोलोजी पास्टल इंस्टीट कर्मेमार हुआ और 1929 में फ्लेमिंग ने अंटिबियोटिक का विश्कार किया जीरे जीरे इसके अस्टारी का एरिया बरता गया एरिया बरता गया है और humankind के लिए इनके यह contribution को देखा गया कि क्या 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 है एंटिबियोटिक पादल में और गेनिक एसिस के प्रोडेक्शन में इनका रोज तो है खासकर कुछ फूट फॉर्मेशन में जैसे चीज है या कर्ड है उसके पॉड़क्शन है इनका लेकटो बैसिलस लेकटो पिसीं जो होते हैं और उघ्र का रोल होता करक्रामेशन में और शीचते लें एवं ने फोड ने बहुत बड़ा रोल है कि Bis यह man's kind या animal kind गहा जाए उसको health agriculture की medium से भी करते है भी alcohol जैसे कुछ nitrogen itu finer Wow that वरण में nitrogen gas की मात्रा free nitrogen the फशिकष्छ तो कि लेकिन फृक्ष्टक नाम इसको सब्सक्राइब करें यहीं किसे नातर है कि यह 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 लोग क्या करते हैं कि स्वाइल में रहते हैं इनका हैविटेब स्वाइल है और यह बादर के करने के बाद जो नाइट्रोजन फ्री है उसको यह एक्षेप्ट कर लेते हैं उसको यह कहा जाएकि उसको यह नाइट्राइट में चेंज कर देते हैं और नाइट्राइट में चेंज करने के बाद उसको नाइट्रोबेक्टर नाइट्रेट में बना जाएक वो तक क्या है कि नाइट्रोजन जो है इसको नाइट्राइट नाइट्राइट और तरदेसे में कनभाक कर ददके यह और इह गटिरिय के फार में एश्वाइल में पढ़ा रशता है और नातोरक सब्राइब जो आयने के फॉरमेशन डीने के फॉरमेशन प्रोटीन के फॉरमेशन निप्रियोटाइब के क्लोरोफील के फॉर्मेशन में जिसा बहुत ज्यादा नाइट्रोजन का रोल रहता है नाइट्रोजन का तो यह फिक्स कर दिये जाते हैं नाइट्रिफाइंग बेक्टिरिया के द्वारा और लाइफ सैक्टल आउटम ट्रोफ कार्टू चलता ही है जो गिरीन प्लांक्स है औ हम प्लास अब यहां कुछ लिसील नाइट्रिफाइंग बेक्टि हें जो नाइक्टिच से को करदिते हैं एस तो यह नाइट्रिय सकासे में इनका लोगोर होता है कुछ बैक्टिरिया शीम बायोटिक फॉर्म में रहते हैं जैसे राइजोमिय राइजोमिय बैक्टिरिया है और यह रहता है स्वाइल में जब यह कोई लिविनस प्लांट होता है उसके रूट में यह इन कर जाते हैं और वहाँ एक नोडियूर बोलकार कर्वन हाइजोंड कर लेते हैं उसकोаств कर लेते हिं फूट फुन के रूप में यह जो कार्वाइजकर है प्रोटिन है उसको ऑरदले में उस पौधय ओरेको नाइट्व फ्रिक्स करके देते हैं जिसे उसका ग्रोध होते रहता है इस परकार प्वाध्य को र दो पिक्टीरिया से और रईयोबियो नोको प्वाथ से लाव होता है इस मिल्च मिल्च के बपारिय凭। बहुत ही लबदायक होते हैं आदमी के लिए कुछ बैक्टिरिया हर्फुल ही होते हैं जो प्लांट और एनिमर दोनों को हर्फ पोचाते हैं जैसे ये माइको बैक्टिरियम लेप्रेई माइको बैक्टिरियम माइको बैक्टिरियम लेप्राई इससे कुछ रोग होता है यह बैक्तिरिया जब किसी भी यूमर बड़ी के अंदर चला जाएगा चाहे करें घाव उंड के तुरू या इन्हेलर सास लेने में अगर वह फैनिर के अंदर चला जाएगा तो वह सराने लगता है रॉट कर देता है यह वह दिफर्मेशन हो जाता है शाज जाता है उस बैक्तिरियम का नाम है मैक्तिरियम लेख राएग यह कुछ रोगूत पर रखादेता है कुछ मैक्तिरियम के एक ऐस्केशिया ट्यूबर कुलाई त्यूबर्व कुलाइस से तीवी विबिमार्य वेति है demographic लिए ये ट्यूबर , अग फिर्माइब्स्टे जाते हैं यह वै क्यूबर कुलोसी में और जिनमें यह इंफेक्शन होता है, उनको breaking problem हो जाती है, और last में उनका life खतम हो जाता है, माइको बैक्टिरी टूबर कुलोसिस एक है भीब्रियो कोलेजी यह जबी है कर लिया जागा सदीर के अंदर तो कोर्णा हो जाएगा क्याओर मों चाहिएगा आपन घ्रम तल्सक्राइचान शे मत विब्रियो तो अंदर फीलोफी यह जो है वो एंसेक्स बीमारी उत्पन कर देते हैं जिससे अनिमल्स गाय, बैल्स, मैस, घोड़े यह इंकाडेत हो जाता है और इनके यह हाथफुल इफेक्ट्स हैं इन बैक्टिरिया के यह बीमारियां उत्पन करते हैं और यह पौदों में भी जैसे रिंग डिजीज आफ सोलनेशी अगर बैक्टिरिया बाताबरण में नहीं रहे तो आज भी को रगनेल लाइग कोई जगह नहीं रहेगा और इतना पोलूचन होगा कि आदे मी स्वय उमर जाएगा किसी वह एक बीमारी पूरूशन से होगा और आधी खतम हो जाएगा और इस प्रकार बैक्टिरिया से लाव और हाने हम लोग ने देखा बहुत जादा यह है ठीका ठैक्ट्यू